हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने redmi note 13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को अगर storage को खाली करना है ना, तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फ़ोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फ़ोटो वीडियो परमानेंट आपको डिलीट करनी है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का storage खाली हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं ना, इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को अगर आप उंगली से दबा के रखेंगे ना, तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का, ठीक है। इस पेज में आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे आपको टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको ना storage का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इस पेज में आपको क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है। आपका ये क्लियर कैच का पेज आएगा, इसमें ओके पे टैप करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये डिलीट ऑल डेटा का पेज आएगा, इसमें ओके का बटन टैप करना है। तो आपका ये जो यूज़र डेटा है ना, इसके सामने वाला डेटा ये भी आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं ना, उन सभी फालतू के ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। इससे आपके फ़ोन का storage भी खाली हो जाता है। क्योंकि देखिए जब भी आप अपने फ़ोन में किसी भी नए ऐप को इंस्टॉल करते हैं ना, तो वो जो ऐप होता है इंस्टॉल होने के बाद आपके फ़ोन में आपका जो है ना फ़ोन का इंटरनल storage कवर करता है। तो इसलिए आप अपने फ़ोन से फालतू के ऐप्स हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage भी खाली हो जाता है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिल जाएगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है, उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने मोबाइल फ़ोन की ना गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए मोबाइल फ़ोन की गैलरी में राइट साइड के टॉप पर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इज़ ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने यहाँ पे बैकअप की सेटिंग को इसे बंद कर रखा है इस ऐप की, ठीक है। तो आपकी ये बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना, तो इसके ठीक नीचे यहाँ पे ना ऑफ का बटन होगा ब्लू कलर में, टर्न ऑफ बैकअप लिखा होगा। अभी यहाँ पे ऑन लिखा है ना, तो यहाँ पे ऑफ लिखा होगा। ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को इस तरीके से बंद कर, कर देना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप में बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। देखिए ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको ना मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग बंद करनी है। इसके लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में ना आपको नीचे की साइड ये एडिशनल सेटिंग पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये बैकअप एंड रिस्टोर पे टैप करना है, ठीक है। तो इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड बैकअप माई डेटा पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपका ये वाला जो बटन होता है ना, ये बटन अगर आपका चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है ना, इससे आपकी बैकअप सेटिंग तो बंद हो जाएगी, ठीक है, फोन की। देखिए यहाँ पर मैं ऐप्स की और मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये सेटिंग चालू रहती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन का storage जो होता है ना फ़ोन का, वो जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है, जिससे आपके फ़ोन का जो storage है वो खाली रहेगा, ठीक है ना।
अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपको फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे ना, इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा।